नमस्कार, AB star news देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ सोहन सिंह। वक्त हो चला है आपका राज्य आपकी खबरों का, जिसमें सबसे पहले बात करेंगे Krishna Janamashtami की। दरअसल देशभर में Krishna Janamashtami की धूम देखने को मिल रही है। बता दें कि देश में 6 और 7 सितंबर को जन्माष्टमी का त्योहार मनाया जा रहा है। हर साल की तरह इस साल भी जबलपुर में यादव महासभा ने Krishna Janamashtami के मौके पर शोभा यात्रा की तैयारी पूरी कर ली है। 7 सितंबर को तीनपत्ती बस स्टैंड से शोभा यात्रा शुरू होगी। सबसे पहले भगवान krishna की पूजा कर भैयाजी सरकार के सानिध्य में शोभा यात्रा निकाली जाएगी। इस दौरान मंच पर बैठे सम्मानित लोगों को यादव महासभा पगड़ी पहनाएगी। इस साल शोभा यात्रा चल समारोह की जीवंत झांकी में माखन चरित्र, पूतना वध, गोवर्धन पर्वत, चंद्रयान 3 की झांकी, प्रकृति प्रेम, शिवरूप वृक्ष, राधा krishna लीला, krishna बलराम चरित्र, krishna सुदामा चरित्र, जेसीबी में विराजमान हनुमान जी, krishna गोपी लीला, झूले में लड्डू गोपाल जी, गौरा पार्वती की प्रतिमा, गौ माता krishna राधा krishna जी की प्रतिमा, अहिर नृत्य की टोली अखाड़े, सेला वेली टीम, ढोल बैंड धमाल को शामिल किया जाएगा। शोभा यात्रा मुख्य बस स्टैंड से शुरू होकर मालवीय चौक, लाईगंज, बड़ा फुहारा, सराफा, हनुमान ताल होते हुए भानतलैया में जाकर खत्म होगी।
और हम आज आप देख रहे हैं कि कितनी गर्मी हो रही है, पूरा वातावरण में उथल पुथल मची हुई है। ये कहीं ना कहीं जो हम लोगों ने झाड़ पेड़ काटे हैं उसके कारण होता है। नदी और जल शुद्धिकरण को लिए भी वो भी देखने को आपको मिलेगा कि हमारे जो कालिया नाग था वो इसलिए मारा था भगवान krishna ने कि वो जल को प्रदूषित कर रहा था, जिससे हमारी गौ माता अन्य जीव जंतुओं के जीवन पर संकट आ गया था। ये हमारा दायित्व है कि हम नदियों के नालों का शुद्धिकरण करें और स्वच्छ और साफ रखें।
तो Krishna Janamashtami को लेकर भक्तों में उत्साह देखने को मिल रहा है। देश में जगह जगह कार्यक्रमों का आयोजन किया जा रहा है। आपको बता दें कि जन्माष्टमी को लेकर हर कोई कई दिन पहले से तैयारियां शुरू कर देता है। Krishna Janamashtami को लेकर फरीदाबाद के बाजारों में भी रौनक देखने को मिल रही है। लोग जमकर खरीदारी करते हुए नजर आ रहे हैं। बाजार में खरीदारी करने आए लोगों ने बताया कि जन्माष्टमी को लेकर वे काफी उत्साहित हैं। बाजार से झूले और पोशाक खरीद रहे हैं। उन्होंने कहा कि जन्माष्टमी के त्योहार का बेसब्री के साथ इंतजार रहता है।
देखिए, आप बाजार में खरीदारी कर रहे हो, जन्माष्टमी को लेकर कैसा उत्साह देखने को मिल रहा है?
यस। सभी में बहुत ज़्यादा उत्साह है। सभी कान्हा जी के जन्मदिन के लिए अपना पोशाक वगैरह खरीद रहे हैं, उनके लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड भी हैं और बहुत सारी शॉपिंग वगैरह भी कर रहे हैं और काफ़ी उत्साह है लोगों में।
हम्म। तो आपके बार क्या बाजार में कुछ खास नया देखने को मिला है कुछ आपको?
अब की बाज़ार में फ़ैन वगैरह हैं कान्हा जी के, झूले हैं और टोकरी वगैरह भी हैं, सभी बहुत मुकुट वगैरह सभी कुछ है भगवान जी के लिए।
हम्म। हम्म। इधर देख। क्या कुछ लेके आए हो?
झूले वगैरह हैं, जैसे घास वाला झूला है और ये झूला है, कूलर हैं, पंखे हैं, बाकी झूले में और भी डिजाइन हैं।
अच्छा। हाँ। तो क्या कुछ रेट के है आपके पास? बात करें, लड्डू गोपाल भी बता रहे हैं।
लड्डू गोपाल के वही रेट हैं,
कितने रेट से चालू है और कितने
वो कम से कम उसका रेट है 200 से लेकर मेरे पास 6000 रुपये तक है।
6000 तक है। तो लोग कैसे खरीदारी कर रहे हैं?
हाँ, खरीद अच्छी सेल, लड्डू गोपाल खूब सेल अच्छी।
खरीदारी कर रहे हैं। तो झूले की बात करें तो।
झूले की भी है पर वो इतना नहीं है, बाकी जो हल्के झूले हैं 200-250 के रेंज में वो ज़्यादा।
मध्य प्रदेश में चुनाव को लेकर सभी पार्टियों ने तैयारियां तेज कर दी हैं। दावेदार भी अपनी दावेदारी को लेकर ताल ठोकते हुए नजर आ रहे हैं। आपको बता दें कि टिकट पाने के लिए तमाम जतन किए जा रहे हैं। इसी कड़ी में इंदौर जिला महिला कांग्रेस कमेटी की अध्यक्ष रीटा डागरे कमलनाथ से मिलने पहुंची। उन्होंने कमलनाथ के साथ मुलाकात की। उन्होंने महू विधानसभा से चुनाव लड़ने की इच्छा जताई है। रीटा डागरे ने बताया कि कमलनाथ जी की नारी सम्मान योजना के तहत उनके द्वारा सबसे ज्यादा फॉर्म जमा किए गए और क्षेत्र की नारी शक्ति भी उन्हें पसंद करती है।
क्या आश्वासन दिया?
माननीय कमलनाथ जी से मैंने महू विधानसभा 209 से दावेदारी करी है, उसका बायोडाटा सौंपा है और माननीय कमलनाथ जी ने मुझे पूरा आश्वासन दिया है कि सर्वे में नाम।
गरियाबंद में जेल में कैदी की मौत का मामला तूल पकड़ता हुआ नजर आ रहा है। आदिवासी समाज इस मामले को लेकर लामबंद हो गया है। लगातार आदिवासी समाज के द्वारा प्रदर्शन किया जा रहा है। लगातार दूसरे दिन आदिवासी समाज ने नेशनल हाईवे को जाम कर दिया। जिला मुख्यालय के तिरंगा चौक पर आदिवासी समाज ने चक्का जाम किया। बता दें कि कैदी भोजराम ध्रुव की मौत से आदिवासी समाज आक्रोशित नजर आ रहा है। परिजन और आदिवासी समाज के लोग 1 करोड़ मुआवजा और मृतक के एक परिजन को सरकारी नौकरी के साथ आरोपियों पर कार्रवाई की मांग कर रहे हैं। साथ ही आदिवासी समाज के लोगों ने जेल प्रशासन और वन विभाग पर प्रताड़ना का भी आरोप लगाया है। बिहार के बेतिया में पंचों और सरपंचों का धरना प्रदर्शन देखने को मिल रहा है। आपको बता दें कि पंच और सरपंच 11 सूत्री मांगों को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं, जिसकी अध्यक्षता सरपंच संघ के अध्यक्ष ब्रज किशोर महतो कर रहे हैं। सरपंचों का कहना है कि सरकार ने सरपंच को पंचायत का मजिस्ट्रेट बनाया, लेकिन ग्राम कचहरी में सुविधा नहीं दी।
ग्राम कचहरी में चौकीदार, प्रहरी, आदेशपाल, अमीन और ना ही कंप्यूटर ऑपरेटर की नियुक्ति की गई है। यहां तक कि ग्राम कचहरी में आगंतुकों को चाय तक पिलाने के लिए कोई राशि उपलब्ध नहीं कराई गई है। शांतिपूर्वक प्रदर्शन कर रहे पंचों और सरपंचों ने स्थानीय निकाय बिहार विधान परिषद चुनाव में अन्य प्रतिनिधियों की तरह सरपंच, उपसरपंच और पंचों को मतदाता बनाने की मांग की है। साथ ही ग्राम कचहरी न्यायपीठ को वार्ड पंचायत स्तर के विकास कार्यों की समीक्षा, जांच और एनओसी देने का अधिकार भी मांगा है।
किशोर महतो, सरपंच ग्राम कचहरी परसौनी, सह प्रखंड सरपंच संघ अध्यक्ष रामनगर।
प्रखंड कार्यालय में धरना प्रदर्शन करने का मुख्य उद्देश्य क्या है?
पंच सरपंच संघ का जो है सो 5 सितंबर 2023 का धरना प्रदर्शन इस उपलक्ष्य में हो रहा है। इस कारण से हो रहा है कि हम लोग का प्रादेशिक संगठन से निर्देशित है कि आज के दिन पूरे 534 प्रखंड में बिहार में धरना प्रदर्शन करना है और अपनी मांगों को शांतिपूर्ण ढंग से मुख्यमंत्री के पास पहुंचाना है।
आपकी मुख्य मांगे क्या है?
हमारी मुख्य मांगे है कि एक प्रथम मांग यह है कि हमको और प्रतिनिधि के तरह भी निकाय चुनाव में, विधान परिषद के चुनाव में वोटर बनाया जाए। दूसरी मांग है पंचायत में जो भी विकासात्मक कार्य हो उसका समीक्षा का।
बुलेटिन में बात इंदौर की भी कर लेते हैं, जहां निगम कर्मी के साथ मारपीट करने का मामला सामने आया है। इसके अलावा निगम कर्मचारियों के साथ बदसलूकी करने का भी आरोप लगा है। आरोप इंदौर शहर के 12 नंबर वार्ड की पार्षद सुनीता डाबी के बेटे नीलेश डाबी पर लगा है। आरोप है कि नीलेश ने निगम के आउटसोर्स कर्मचारी विशाल यादव के साथ मारपीट की और जान से मारने की धमकी दी। निगम कर्मी ने आरोप लगाया कि पार्षद का बेटा बगीचे में आकर दारू और गांजे का सेवन करता है। जब उसे ऐसा करने से मना किया गया तो उसने बदसलूकी की और गालियां भी दी।
तो नीलेश भी आते हैं और उनके साथ में एक व्यक्ति और आता है पहले, और वो आते से गाड़ी खड़ी करते हैं और हम कुर्सी पे बैठे रहते तीनों जने। तो आते से सबसे पहले वो गाली बकते हैं और मारना चालू कर देते, बिना बताए कुछ भी नहीं, एक गाली बकते हैं बस, और आते से उनने पीछे से मारना चालू कर दिया। 3 से 4 चंकट मेरे को मारते, मेरे साथ में इनने मेरे को बचाया, फिर इनने उनका हाथ पकड़ा तो वो मैं तो बाहर चला गया, फिर इनके ऊपर उनने मारना चालू कर दिया।
नाम ले लेके बताओ।
नीलेश डाबी।
हरियाणा के पूर्व कैबिनेट मंत्री विपुल गोयल की सराहनीय पहल देखने को मिली है। आपको बता दें कि विपुल गोयल पिछले 9 सालों से लगातार तीर्थ स्थलों के लिए बस चला रहे हैं। इसी कड़ी में उनके ऑफिस से राम मंदिर, खाटू श्याम, श्राइन धाम, हरिद्वार समेत मथुरा, वृंदावन के लिए बस को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया। इस मौके पर विश्व हिंदू परिषद के अंतर्राष्ट्रीय कार्य अध्यक्ष आलोक कुमार मौजूद रहे। पूर्व कैबिनेट मंत्री विपुल गोयल ने बताया कि वे पिछले 9 सालों से लगातार फरीदाबाद के उन लोगों को तीर्थ यात्रा पर भेज रहे हैं जो लोग तीर्थ यात्रा पर जाने में असमर्थ हैं और पैसे की कमी की वजह से तीर्थाटन नहीं कर सकते। ऐसे लोगों को वे फ्री में तीर्थ यात्रा करवा रहे हैं और ये काम आगे भी जारी रहेगा। यात्रियों की सुविधा के लिए बसों की संख्या भी बढ़ाई जाएगी। फिलहाल जितने यात्री रजिस्ट्रेशन करवा रहे हैं उसी हिसाब से बसों की सुविधा दी गई है। तीर्थयात्री भी इस दौरान पूर्व कैबिनेट मंत्री विपुल गोयल की तारीफ करते नजर आए।
के लिए जा रहे हैं।
कौन भेज रहा है?
ये हमारे पूर्व कैबिनेट मंत्री हैं विपुल गोयल जी, वो भेज रहे हैं।
कितना सराहनीय कदम मानते हैं जिस तरीके से बस जो है हर वर्ष हर सप्ताह निकलती है, हर महीने निकलती है, जिस तरीके
हमारे गोयल साहब तो ये काम करते रहते हैं, स्टार्टिंग से ही करते रहे हैं। उनके अलावा जिसने भी स्टार्टिंग की है वो बाद में ही की है, लेकिन गोयल साहब ये काम करते रहे हैं। अयोध्या, हरिद्वार।
अयोध्या।
अयोध्या जा रहे हो, कौन भेज रहा है?
पूर्व कैबिनेट विपुल गोयल।
विपुल जी। कितना सराहनीय कदम मानते हैं आप इसे?
बहुत अच्छा मानते हैं।
बहुत अच्छा। तो ये बस कहाँ कहाँ जाएगी, कहाँ कहाँ का रूट प्लान पता है कुछ?
मुझे नहीं पता।
अयोध्या का पता है
मैं आनंद मनाऊंगा।
जी।
जिनके पास साधन है उनका तो वहाँ जाना हो जाता है अयोध्या में।
जी।
जिनके पास साधन नहीं है उनका मन अयोध्या में होता है, शरीर यहाँ रह जाता है, आंखों को दर्शन नहीं होते हैं। विपुल जी ने उन सब के वहाँ जाने की व्यवस्था करी, वहाँ उनके दर्शनों की व्यवस्था की, रहने की, भोजन की व्यवस्था करी। मैं विश्वास करता हूँ।
आज बहुत ही हर्ष की बात है, जो पिछले 9 साल से यात्राओं की कड़ी जो रेगुलर हरिद्वार, मथुरा, वृंदावन, खाटू नरेश, सालासर जी और वैष्णो देवी जाने का काम था, उसमें आज अयोध्या जी और जुड़ने का क्रम शुरू हुआ है। और हर हफ्ते एक बस अयोध्या के लिए निःशुल्क यहाँ से जाएगी। वहाँ रहना, खाना पीना, दर्शन करना सब कुछ निःशुल्क है। और मैं आपके माध्यम से लोगों से अपील भी करूँगा, जो भी बुज़ुर्ग और जो व्यक्ति अपने माता पिताओं को नहीं घुमा सकते, जो बुज़ुर्ग जाना चाहते हैं नहीं जा पा रहे, वो हमारे ऑफिस में रजिस्ट्रेशन कराएं और निःशुल्क इस यात्रा का आनंद लें।
पिछले।
अब आपको फरीदाबाद के एक ऐसे किसान के बारे में बताते हैं जो अपनी फसल की बेहतर पैदावार के लिए यूरिया या डीएपी जैसे खाद का इस्तेमाल नहीं कर रहा है, बल्कि जैविक खाद से खेती कर रहा है। हम बात कर रहे हैं फरीदाबाद के जाजरू गांव के रहने वाले किसान गुलाब सिंह की। दरअसल गुलाब सिंह पिछले 2 साल से जैविक खाद से खेती कर रहे हैं, जिससे उन्हें फायदा भी मिल रहा है। साथ ही उनके खेत की जमीन और भी ज्यादा उपजाऊ बनी है और उन्हें अच्छा मुनाफा भी मिल रहा है। गांव के बाकी किसानों ने भी गुलाब सिंह को देखकर जैविक खेती करने का मन बना लिया है।
देखो, फ़ायदा नुकसान की जगह आप जो है हेल्थली ये बहुत ही अच्छा है स्वास्थ्य के लिए, जिसकी ज़रूरत है।
जी।
पैसा तो आना जाना है, आता जाता रहता है। सबसे ज़्यादा जो ज़रूरत स्वास्थ्य के लिए जैसी चीज़ों की है, ये कोशिश कर रहे हैं। ऑर्गेनिक जो खेती है, सरकार भी उसको बढ़ावा दे रही है, लेकिन कभी ऐसा लगता है कि नाम का ही बढ़ावा है।
जी।
जो हाउ है वो कागज़ों में तो बहुत कुछ है, बीज है, नए नए बीज हैं जो है डेवलप करती है सरकार, यूट्यूब और दूसरे माध्यमों से किसानों को पता लगता है, मिलते हैं।
जी।
वो इस स्थिति में है कि वो दुनिया को खुद अपनी किस्मत बदल देगा, उसके अकेला रह जाता है, कोई मिलता ही नहीं साथ में खड़ा हुआ।
जी। जी। जी।
हम कॉटन की करते हैं, बाजरे की है, ज्वार है।
ऐसी क्या अनोखी खेती करते हो जो जिस तरीके से हमने सुना है आप बिना खाद के जो है खेती का प्रयोग कर रहे हो?
अब के हमने पहली बार देखा जी कॉटन की करके और बाजरे की करके।
जी। अच्छा।
अब के हमने पहली बार देखा, बढ़िया रिजल्ट है बिना खाद के।
बिना खाद के। फिर क्या यूज करते हो आप इसमें जब खाद नहीं डालते तो?
इसमें गोबर की खाद डालते हैं।
गोबर की खाद डालते हो। कहाँ से आया आपको ये आइडिया कि बिना खाद के जो है अब की बार खेती की जाए जो?
ये पिछली बार मैडम आई कृषि एग्रीकल्चर से, उनने सुझाव दिए, कहा आप ऐसे करके देखो।
जी।
बुलेटिन के आखिर में भी बात फरीदाबाद की कर लेते हैं, जहां लोगों को जाम के झंझट से निजात दिलाने के लिए डीसी एक्टिव हो गए हैं। उन्होंने पुलिस अधिकारियों के साथ बैठक की। शहर में जाम के हालात पैदा करने वालों के लिए सख्त निर्देश दिए। ऐसे लोगों से, ऐसे वाहन चालकों से सख्ती से निपटने के निर्देश दिए हैं। यानी कि साफ है कि जो ऑटो चालक या दूसरी गाड़ियां अवैध तरीके से ज्यादा सवारियां भरती हैं, उनकी अब खैर नहीं है। डीसी विक्रम सिंह यादव ने बताया कि शहर में ऐसी कई जगहें चिन्हित की गई हैं जहां जाम के हालात बन रहे हैं। ऐसे शहरों में बल्लभगढ़ और बाटा का सबसे बुरा हाल है।
इसमें जो फरीदाबाद में कई जगह जाम की स्थिति उत्पन्न हो जाती है, स्पेशली ऑफिस आवर्स में, तो उसके दो तीन कारण हैं। एक तो कि जो हमारे सिग्नल्स हैं या फिर जो इंटरसेक्शन है वहाँ पे थोड़ा सा सकरा होने के कारण और ट्रैफिक का लोड होने के कारण वो इश्यूज बनते हैं। दूसरा, कई जगह ऐसा देखा गया है कि लोग इलीगली एनक्रोच कर लेते हैं या तो रोड पे या फिर इलीगली अपने व्हीकल है वहाँ पे पार्क कर लेते हैं। तो इसमें ये कहा गया है कि पुलिस डिपार्टमेंट को कि जो भी इलीगली चाहे एनक्रोचमेंट हो चाहे व्हीकल पार्क कर रहे हो तो उन पर सख्त से सख्त कार्रवाई करें ताकि फरीदाबाद की जनता को जाम से निजात।
आपका राज्य आपकी खबरों में फिलहाल के लिए इतना ही। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए। देश और दुनिया की तमाम अहम खबरों के लिए देखते रहिए AB star news.